औरतों का कड़वा सच पुरुष जरूर सुने। एक औरत ससुराल में काम करने के बाद भी ताने सुनती रहती है, परंतु मर्द को उसके ससुराल में अगर कुछ बोल दिया जाए तो वह ससुराल जाना बंद कर देता है। बात कड़वी है मगर सत्य है। एक औरत की जिंदगी सिर्फ इतनी ही होती है, खुद कैद में रहकर सबको आज़ाद वो करती हैं, फिर भी सबकी शिकायत बस उसी से रहती है कि घर में पड़े रहने के अलावा वो काम ही क्या करती हैं। पति पत्नी का रिश्ता एक औरत ही दूसरी औरत का घर बर्बाद करने का मुख्य कारण होती है। मर्द तो केवल एक जरिया के बराबर है। बात कड़वी है मगर सच है। औरत चाहे तो किसी का घर बर्बाद कर सकती है और अगर वही औरत चाहे तो पूरे घर को भी संवार सकती है। जिन घरों में औरतें अपने मायके के रिमोट से चलती हैं वो घर अक्सर बर्बाद हो जाते हैं। बात कड़वी है मगर सत्य है। जो बेटी अपने मायके के संपर्क में ज़्यादा रहती है और पीहर का मोह रखती है वो अपनी ससुराल में सुख से नहीं रह सकती। शादी के बाद लड़की के हाथों में ही होता है कि वो अपने घर को स्वर्ग बनाएगी या नर्क बनाएगी। जिस स्त्री का ध्यान मायके की तरफ ज़्यादा हो उस परिवार में महाभारत होनी निश्चित है। बात कड़वी है मगर सच है। पति की इज्जत वही स्त्री करती है जिसके मायके में उसके पिता की इज्जत होती है। ससुराल में रहकर जो लड़की पल पल की खबर अपने मायके देती है या पीहर से पल पल की खबर लेती है, उस लड़की का कभी भी घर नहीं बस सकता। आदमी कितना ही बड़ा क्यों ना हो, ससुराल में वो बीवी के नाम से ही जाना जाता है। लड़कियां कभी उन लड़कों को अहमियत नहीं देती जो उनकी इज्जत करते हैं, बल्कि हमेशा उन लड़कों के पीछे भागती हैं जो उनका इस्तेमाल करते हैं। बात कड़वी है मगर सच है। लड़कियों, खुद काम करके अपना घर खरीद लो, क्योंकि माँ बाप के लिए तुम पराया धन हो और ससुराल वालों के लिए पराए घर से तुम आई हो। औरतें अपना घर छोड़कर आती हैं, अच्छी बात है, और मर्द एक अनजान महिला को अपना घर सौंप देता है, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। औरत के लिए कोई भी व्रत नहीं रखता, फिर भी लंबी उम्र जी लेती है। प्रेम करती है राधा की तरह और मीरा की तरह, विष भी पी लेती हैं। घर की नेगेटिविटी को दूर करने का अचूक उपाय, चप्पल जूतों को सप्ताह में एक बार धूप में जरूर रखें। घर में रोज सुबह या शाम भजन जरूर चलाएं। घर में रोजाना लौंग, कपूर, धूप, दीप जरूर जलाएं। शनिवार को नमक मिला हुआ पोछा घर में जरूर लगाएं। सप्ताह में रजाई या बिस्तर को धूप में कुछ देर अवश्य रखें। मोर को बेहद ही पवित्र और शुभ माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मोरपंख रखने से बुरी शक्तियां घर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती। फिटकरी को काले कपड़े में बांधकर दरवाजे पर टांग दें, परंतु यह किसी को दिखाई नहीं देनी चाहिए। टूटी फूटी बेकार की चीजें, बंद घड़ियों को घर में नहीं रखें। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना।